हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो रिसेंटली आपको मैं बता दूं, जे एंड के गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन निकाली है फॉर DOMICILE ruleLATEST UPDATE, जिसमें सभी को डाउट था कि सर हम इसमें एलिजिबल हैं कि नहीं है। तो उन्होंने ये सब कुछ क्लियर कर दिया है कि कौन-कौन इस लॉ के अंदर एलिजिबल है और कौन एलिजिबल नहीं है। तो अभी हम पढ़ते हैं क्या है। आप इधर डेट देख सकते हैं, आज की डेट है 18 मई। तो इसको मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर इसकी पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दूंगा, उधर भी आप देख सकते हैं प्रॉपर इसका जो आ चुका है। तो पहले पर हम पढ़ते हैं इधर, persons who are eligible for grant of domicile certificate. उन्होंने बताया जो पर्सन एलिजिबल हैं for grant of domicile certificate. उन्होंने पहले बोला हुआ था कि जो पिछले 15 सालों से जे एंड के में रह रहा है तो उसे domicile सर्टिफिकेट ग्रांट हो जाएगा। लेकिन अब उन्होंने थोड़ वो चीज़ तो रखी है, साथ में थोड़ी सी और रिलैक्सेशन दी है आपको। तो आप देख सकते हो क्या दी है। पहला ऑप्शन उन्होंने बोला है who has resided for a period of 15 years, जो 15 साल से इधर रह रहा है। और, और लिखा है इन्होंने 15 साल से रहना ज़रूरी भी नहीं है, अगर आप नहीं भी रहते हो, but has studied for a period of 7 years. आप अगर पिछले 7 सालों से जे एंड के में पढ़े हो, जे एंड के की यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में या उसके किसी स्कूल में, appeared in class 10th and 12th examination in an education institution, अगर आप टेंथ ट्वेल्थ के एग्जाम में उधर अपेयर हुए हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। फिर उन्होंने बी क्या दिया है, बी में उन्होंने बोला अगर आप जम्मू कश्मीर की गवर्नमेंट से प्रिस्क्राइब करा लेते हो कि you are a migrant by the relief and rehabilitation commissioner, ठीक है, अगर आप उनसे लिखवा लेते हो, अगर आप उनसे सर्टिफिकेट ये पा लेते हो, आप ये रजिस्ट्रेशन करा लेते हो, तो तब भी आप इसके एलिजिबल हो, ठीक है। सी में क्या बोला उन्होंने, who is child of central government. अब क्या बात हुई, अब इसमें बोल रहे हैं कि आप तब भी एलिजिबल हो अगर आपके पेरेंट्स, अगर आपके पेरेंट्स सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिशियल हैं या ऑल इंडिया सर्विस ऑफिसेज में काम करते हैं या official of public sector undertaking में, ठीक है, गवर्नमेंट जॉब में मतलब, who have served in union territory of J and K for a total period of 10 years, जिन्होंने पिछले 10 सालों से गवर्नमेंट सेक्टर में है, ठीक है, लेकिन पिछले 10 साल से उधर काम कर रहे हैं, तब भी आप इस DOMICILE ruleLATEST UPDATE के अंदर एलिजिबल हो, ठीक है, आप resident of J and K UT कहला सकते हो। अगला क्या दिया डी में, who is child of parents who fulfil condition as prescribed in clause A और बी।
उन्होंने क्या बोला, अगर आप उनके चाइल्ड हो, आपके मतलब पेरेंट्स, अगर आपके पेरेंट्स भी क्लॉज ए और बी जो हमने अभी ऊपर पढ़ा, क्या पढ़ा हमने ए और बी में, ए और बी में हमने पढ़ा कि अगर आपने टेंथ ट्वेल्थ का पेपर इधर ही दिया है पिछले सात सालों से, और अगर गवर्नमेंट आपको पेरेंट्स को बोल देते हैं कि you are a migrant by the relief and rehabilitation commissioner, तो तब भी आप इसके लिए एलिजिबल हो, अगर आपके पेरेंट्स को भी ये ए या बी कैटेगरी वो पास कर लेते हैं। अब ई पार्ट में क्या बोला है, ई में बोला है who is a child of such resident of union territory of Jammu and Kashmir reside outside the union territory in connection with the employment of business or other professional, but whose parents fulfill any of the condition A and B. अब क्या है, अगर आप बाहर रहते हो, ठीक है, जे एंड के से बाहर रहते हो, लेकिन जो आपके पेरेंट्स हैं वो आपका ए और बी की कंडीशन पूरी कर देते हैं, तो आप DOMICILE ruleThe के अंदर resident of union territory of J and K कहला सकते हो। मतलब जो पेरेंट्स है अगर ए और बी कंडीशन पूरी कर देते हैं, लेकिन आप अपनी जॉब के पर्पस में या बिजनेस के पर्पस में बाहर रहते हो बड़े सालों से, बड़े सालों से, तो तब भी आप resident of J and K कहलाओगे। ठीक है, तो अब पढ़ते हैं application for grant of domicile certificate. अब आपने इसको अप्लाई कैसे करना है? Any person who is eligible for grant of domicile certificate may apply for competent authority for grant of domicile certificate in form A. आपको वो फॉर्म ए फिल करना पड़ेगा, आइदर फिजिकली और electro-, electronically online as may be made available by the government. अब ये गवर्नमेंट आपको बताएगी, अभी तक इन्होंने कुछ इशू नहीं किया कि वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म होगा कि फिजिकली फॉर्म होगा, आपको वो फॉर्म फिल करना पड़ेगा और प्रॉपर उसके साथ वो फॉर्म्स के साथ आपके सर्टिफिकेट्स लगेंगे जो आपके उधर मांगे जाएंगे। क्या था टेंथ ट्वेल्थ की आपकी मार्कशीट मांगी जाए। In case of minors and person suffering from any disability, application for grant may be made or parents or other acts done by the appointed guardians. अगर आप किसी डिसेबिलिटी से भी सफ़र कर रहे हो तो आपके गार्डियन भी वो फॉर्म फिल कर सकते हैं और अपेयर करा सकते हैं। ठीक है, तो इस लॉ में इस ये जो आपका सॉरी ये जो आपका आज फॉर्म निकला, इन्होंने इसमें यही स्पेसिफाई किया है, मेन चीज़ इन्होंने यही बताई है। इस चीज़ के लिए बड़े से स्टूडेंट्स को क्वेरी थी, अभी रिसेंटली मुझे, अ, कल परसों ही थोड़े स्टूडेंट्स की कॉल आई थी सर कि मैं अकाउंट असिस्टेंट का पेपर भर सक, अ, उसका फॉर्म भर सकता हूँ। तो होप कि इस फॉर्म ने आपका सब कुछ डाउट्स जो हैं क्लियर कर दिए होंगे। अब आपको पता चल गया होगा कि, कि आप इसके रेजिडेंट हो कि नहीं हो। अगर आप पिछले सात सालों से इधर एजुकेशन इंस्टीट्यूट में भी मतलब एजुकेशन इधर ले रहे हो जे एंड के में, तब भी आप इसके लिए एलिजिबल हो। ठीक है, तो इस पीडीएफ आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, या तो आप इधर से डाउनलोड भी कर सकते हैं, government of Jammu Kashmir general administration department की साइट से आपको उधर मिल जाएगी। रिसेंटली उन्होंने अभी पोस्ट की है। तो thank you, have a good day. और जिन्होंने अभी तक हमारे टेली टेलीग्राम और हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको सबसे पहले हर एक न्यूज़ की इंफॉर्मेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thank you, have a good day.